हाँ माई हाँ myself Ramkesh Meena, government polytechnic college Sawai Madhopur. आज मैं पढ़ाऊँगा addressing modes of 8085। 8085 microprocessor में एड्रेसिंग मोड कौन कौन से होते हैं। तो each instruction require certain data on which it has to operate, मतलब प्रत्येक इंस्ट्रक्शन के कुछ सर्टेन डाटा होते हैं जिस पर ये ऑपरेट होता है। It has, और इसकी uh, कई सारी टेक्निक होती है इंस्ट्रक्शंस को uh, दिखाने की। तो ये जो टेक्निक होती है वही उनको ही बोलते हैं एड्रेसिंग मोड। तो एड्रेसिंग मोड, तो Intel 8085 uses the following addressing mode, इस, जिसकी ये पांच एड्रेसिंग मोड होता है। मतलब there are various techniques to data for the instruction के डेटा को स्पेसिफाई करने के लिए बहुत सारी टेक्निक होती है, उन टेक्निक्स को एड्रेसिंग मोड कहते हैं। तो पहली टेक्निक तो होती है, पहला मोड तो है डायरेक्ट एड्रेसिंग, दूसरा रजिस्टर एड्रेसिंग, तीसरा रजिस्टर इनडायरेक्ट एड्रेसिंग, चौथा इमीडिएट एड्रेसिंग और पांचवा इम्प्लिसिट एड्रेसिंग। आप पहला लेते हैं डायरेक्ट एड्रेसिंग। डायरेक्ट एड्रेसिंग में क्या होता है, इस मोड में एड्रेस ऑफ the operand, मतलब डेटा का जो एड्रेस होता है वो इंस्ट्रक्शन में, स्वयं इंस्ट्रक्शन में दिया हुआ होता है। In this mode of operation addressing the address of the operand या data is given in the instruction itself. जैसे इसमें देखो एग्जांपल एस टी एच चौबीस सौ एच, तो इसमें इसका मतलब क्या होता है, store the content of accumulator in the memory location. ये तो ये एक्यूमुलेटर के जो कंटेंट है वो चौबीस सौ एच में स्टोर करने हैं। तो डायरेक्ट डेटा का वो जो डेटा कहाँ स्टोर करना है, डायरेक्ट एड्रेस दिया हुआ होता है चौबीस सौ एच यहाँ पे स्टोर करना है। अब इसको कोड फॉर्म में लिखें तो ऐसे एस टी ए का कोड होता है, ऑप कोड होता है बत्तीस, इसको ऐसे करते हैं, ये एम, ये एम, ये एल एस बी है, ये एम एस बी है। एम एस बी को पहले लिखते हैं जीरो, नहीं ये एम एस बी है, ये एल एस बी है, तो इसको पहले लिखते हैं zero zero L S B और एम एस बी बाद में। ये इन this तो is the memory address where data is to be stored. यहाँ पे it is in the instruction, जो भी इंस्ट्रक्शन में दिया हुआ है। दूसरा एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे इन जीरो टू, ये क्या करता है, इसका मतलब है read data from the port C, port C से। तो इसका जो इन, इन जीरो, इनका कोड होता है, मशीन कोड वो होता है डी बी कॉमा और ये जीरो टू का, तो डायरेक्ट, डायरेक्ट एड्रेस दिया होता है कि कहाँ पे स्टोर करना है। तो यहाँ पे instruction zero two is the address of the port C of an output port, तो डायरेक्ट ये एड्रेस दिया हुआ कहाँ पे स्टोर करना है। From where data is to be stored, तो डायरेक्ट दिया हुआ है इसलिए इसको बोलते हैं डायरेक्ट एड्रेसिंग।
तो एक तरह से second byte the instruction is the address of the port, the second वो होती है वो ये बता रही है। रजिस्टर एड्रेसिंग दूसरा, in this addressing mode the operands are in the general purpose register. इसमें जो ऑपरेंड्स होते हैं मतलब डेटा होते हैं वो किसमें रहते हैं, जनरल पर्पज रजिस्टर में जो होते हैं ना, A B C D A B C A B C D E A B C D H L वगैरह होते हैं जो। The opcode specify the address of the register in addition the operation to be performed. जैसे फॉर एग्जांपल इसमें जो opcode, the opcode specify the address of the register, जो ऑपकोड होता है वो स्पेसिफाई करता है रजिस्टर का एड्रेस। और जैसे ये एक एग्जांपल लेते हैं मूव ए कॉमा बी, तो इसका मतलब है content of register move to to in register A, B के जो कंटेंट है वो ए में मूव करने हैं। तो रजिस्टर एड्रेसिंग होगी एक रजिस्टर से दूसरे रजिस्टर, इसीलिए इसको कहते हैं रजिस्टर एड्रेसिंग। इसका जो मशीन कोड होता है ऑप कोड मूव ए बी का 78 होता है। ऐसे ही एड बी, <coughs> इसका मतलब होता है बी के कंटेंट एक्यूमुलेटर में ए में जो जोड़ो ऐड करना है और फिर रिजल्ट उसमें ए में रखना है। तो इसमें भी क्या है कि जो कहाँ से, तो एक तरह से इनकी एड्रेसिंग किसमें, रजिस्टर में ही है, ऐड the content, तो इसलिए ये क्या कहलाते हैं, एड्रेसिंग, रजिस्टर एड्रेसिंग। अब नेक्स्ट लेते हैं रजिस्टर इनडायरेक्ट एड्रेसिंग। इस मोड में क्या होता है, in this mode of addressing the address of the operand specified by the register pair. इसमें क्या होता है कि जो एड्रेस होता है ऑपरेंड का वो किसमें रहता है, रजिस्टर पेयर में। जैसे for example L X I H पच्चीस सौ एच, तो इसका मतलब होता है load H L pair with, जो एच एल पेयर है उस वो उस उसके जो कंटेंट्स है इस मेमोरी लोकेशन पर स्टोर लोड करना है। एल एक्स आई एच मतलब एच एल पेयर के जो कंटेंट्स है, एच एल पेयर के जो कंटेंट्स है इस लोकेशन पे स्टोर करना है। फिर इसके बाद मूव ए कॉमा एम, अब एम का मतलब है यहाँ पे मेमोरी लोकेशन, मेमोरी में एक तरह से एच एल पेयर बताता है मेमोरी, जैसा move the content of memory location whose address in H L pair to the accumulator. इसका मतलब है जो एच एल पेयर के कंटेंट तो पहले तो यहाँ ले जाओ पच्चीस सौ एच पे, ये तो पच्चीस, तो एक तरह से अब एच एल किसमें आ गया पच्चीस एच में। अब एम क्या बताता है एक तरह से एच एल, तो एक तरह से जो पच्चीस सौ एच पे जो चीज़ें थी अब वो एक्यूमुलेटर में ले आओ। तो कुल मिला के इनडायरेक्टली वही बात होगी, एक तरह से पच्चीस सौ एच के कंटेंट एक्यूमुलेटर में आ गए, लेकिन वो डायरेक्ट नहीं दिया, तो पहले तो एच एल को इसमें ले जाएँगे, फिर इसकी चीज़ें इसमें ले जाएँगे, फिर हाल्ट का मतलब स्टॉप होता है। ऐसे एक और एग्जांपल ले लो, एल एक्स आई एच पच्चीस सौ एच, इसमें और एड एम, इसमें ही जो एच एल के कंटेंट लोड है, जो एच एल के जो कंटेंट है वो इस मेमोरी लोकेशन पे स्टोर करो इस पे, और फिर एड एम तो एक्यूमुलेट, तो इसमें क्या है कि जो इस मेमोरी लोकेशन पे जो कंटेंट थे उसको एक्यूमुलेटर के साथ ऐड करो और रिजल्ट फिर एक्यूमुलेटर में स्टोर करो। तो इसमें इसके कंटेंट मतलब कुल मिला के वो मेमोरी एक्यूमुलेटर से ऐड करने हैं। तो ये भी इनडायरेक्ट हो रहा है, डायरेक्ट नहीं हो रहा। जैसे ये ऐड बी ये डायरेक्ट था। फिर नेक्स्ट लेते हैं immediate addressing. Immediate addressing mode the operand mode the operand specified within the instruction itself. नाइमी जैसे इमीडिएट, इसमें क्या होता है, जो मोड ऑपरेंड इंस्ट्रक्शन में स्वयं इंस्ट्रक्शन में स्पेसिफाई रहता है। जैसे M V I A comma zero five, इसका मतलब है जो जीरो फाइव है वो रजिस्टर ए में मूव करो। इसका जो इसको ऑप कोड फॉर्म में लिखेंगे तो एम वी आई ए का तो ऑप कोड होता है थ्री और जीरो फाइव, तो एक तरह से जो जीरो फाइव को रजिस्टर एक्यूमुलेटर में में मूव करना है सीधा डायरेक्ट ही, इसलिए इमीडिएट बोलते हैं। A D I add immediate zero six, zero six के कंटेंट किससे ऐड करने, एक्यूमुलेटर से, तो ये भी डायरेक्ट है। एल एक्स आई एच पच्चीस सौ एच, ये भी इमीडिएट एड्रेसिंग का हो गया कि एच एल पेयर के जो कंटेंट है वो पच्चीस एच मेमोरी लोकेशन, पच्चीस सौ मेमोरी लोकेशन पे स्टोर करना है, लोड करना है, तो ये भी डायरेक्ट हो गया, इमीडिएट एड्रेसिंग बोलते हैं इनको। आई का मतलब इमीडिएट। इम्प्लिसिट एड्रेसिंग में क्या होता है, लास्ट है implicit addressing. There are certain instruction which operate on the content of accumulator, such instruction do not require the address of the operand. Which इसमें क्या होता है, इसमें वो इंस्ट्रक्शन होते हैं जो उसमें ऑपरेंड, उसमें ऑपरेंड के एड्रेस की आवश्यकता नहीं होती, वो होते हैं इम्प्लिसिट एड्रेसिंग। जैसे सी एम ए, बस अपना आप में ही ये complement accumulator, R A L rotate accumulator left, R A R rotate accumulator right, आगे इनको कोई ऑपरेंड की जरूरत नहीं होती, डायरेक्ट ही, इसलिए इनको बोलते हैं इम्प्लिसिट। तो this is all about addressing modes of eight zero eight five microprocessor.